Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel L I S expert. मैं अपने चैनल एल I S expert पर आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने कि लास्ट वीडियो बनाया था आपको Miscellaneous सेक्शन इन लाइब्रेरी, तो वो मैंने यूज़र इंटरफेस से बनाया था, है ना, यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से वो वीडियो बनाया गया था। बट मैंने उसमें कहा था कि कुछ सेक्शन रह गए हैं जो स्टाफ पॉइंट ऑफ व्यू से है, वो भी मैं बनाऊंगी, है ना। तो अब मैं वो वीडियो भी बनाऊंगी, प्लस एक उससे पहले ये video keep in mind video, keep in mind video में मैं दो पॉइंट लूँगी, ठीक है। एक तो manuscript सेक्शन इसको लूँगी, है ना, और दूसरा एक computer सेक्शन, इस पर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करने की ज़रूरत है। और इसमें मैं जो है एक लाइब्रेरी ऑटोमेशन का टॉपिक भी टच करूँगी computer सेक्शन में, ठीक है। किसका? लाइब्रेरी ऑटोमेशन का computer सेक्शन के अंदर। पहला लूँगी कीप इन माइंड वीडियोस में मैं manuscript सेक्शन, है ना, जो एकेडमिक लाइब्रेरी में इस्टेब्लिश होता है, और एक जो लूँगी मैं computer सेक्शन लूँगी, computer का जो सेक्शन होता है जिसको हम डिजिटल रिसोर्स सेक्शन में कहते हैं, ये हर टाइप की लाइब्रेरी में पाया जाता है, ठीक है। लेकिन इसको अगर मैं दूंगी तो स्पेशली पब्लिक लाइब्रेरी की उससे एम्फेसाइज दूंगी, है ना। और इसमें मैं क्या लूँगी, लाइब्रेरी ऑटोमेशन एक पॉइंट है, उसको मैं एम्फेसाइज करूँगी इस वीडियो के अंदर। और फिर उसके बाद जो है मैं एक miscellaneous section in library video और, और बनाऊंगी उसमें, लेकिन मैं जो है स्टाफ इंटरफेस से यानी स्टाफ पॉइंट ऑफ व्यू से उसको लूँगी। सो फ्रेंड्स, होप सो आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो, और जो भी मैं कम्युनिकेट करना चाह रही हूँ, जो पॉइंट भी मैं टच कर रही हूँ, वो सारे आप अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाए, समझ पाए। इस चीज़ को जो है कीप इन माइंड रख कर मैंने ये कीप इन माइंड वीडियो बनाया है, ठीक है। होप सो फ्रेंड्स आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना ना भूलें, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much friends and have a nice day.